ध्रुवांश चोकसी, इन्होंने सवाल पूछा है कि एपीजे अब्दुल कलाम जी ने कहा था कि इस दुनिया में चमत्कार हो सकते हैं, तो आप उन्हें कैसे क्या नकार सकते हैं? एपीजे अब्दुल कलाम जी का नाम आपने क्यों लिया? आप बाकी राष्ट्रपतियों का भी नाम ले सकते थे। हमारी प्रतिभाताई पाटिल थी महाराष्ट्र की, वो तो बहुत andhashraddha व्यक्ति थी। उनका जब चुनाव हुआ राष्ट्रपति के लिए तो उन्होंने कहा कि ये तो प्रजापिता ब्रह्म कुमारी के आशीर्वाद से मैं बनी, सोनिया गांधी की जगह मैं होती तो मैं तुरंत उनको राष्ट्रपति पद से हटा देता। अरे इतनी मेहनत से एक महिला है कर कर उनका चुनाव किया गया राष्ट्रपति पद के लिए, और ये व्यक्ति राष्ट्रपति बनने के तुरंत बाद कहती है कि मैं राष्ट्रपति बनी क्योंकि प्रजापिता ब्रह्म कुमारी का मुझे आशीर्वाद था इसलिए बनी। यानी राष्ट्रपति को चुनकर देने वाले इतने बड़े पॉलिटिशियंस का पूरी तरह से अपमान। राष्ट्रपति का चुनाव बहुत बड़ी बात होती है, पूरे के पूरे स्टेट्स इन्वॉल्व होते हैं उसमें, पूरे देश के स्टेट्स इन्वॉल्व होते हैं, उनमें से उनका चुनाव होता है। आपने अब्दुल कलाम जी का नाम लिया क्योंकि वो साइंटिस्ट थे, इसलिए वो चमत्कार होते हैं ये कहते हैं, आपको महत्व का लगा। यानी हम अब्दुल कलाम जी को महत्व देते हैं, केवल राष्ट्रपति कर कर महत्व नहीं देते, तो एक साइंटिस्ट थे कर कर महत्व देते हैं। अब मुझे बताइए, अब्दुल जी कलाम जी राष्ट्रपति बनने के बाद में उन्होंने पहला काम क्या किया? भारतीय वायुदल वायुसेना का विमान लिया जो राष्ट्रपति के लिए अवेलेबल होता है, सीधा उड़े दिल्ली से और पहुंचे पुट्टपार्थी सत्य साई बाबा के दर्शन को। सत्य साई बाबा कौन थे? एक मामूली जादूगर, रास्ते में जो चमत्कार करता है वो जादूगर। जूनियर पीसी सरकार ने डायरेक्टली कहा है कि ये मेरे पिताजी के पास में सीखने को आया था, मैं उसका गुरु बंधु। केवल उन्होंने बोला नहीं, पुट्टपार्थी जाकर उनको एक्सपोज किया। केवल जाकर एक्सपोज नहीं किया तो उसके बाद में उन्होंने जेंटलमैन को इंटरव्यू दिया। जेंटलमैन नाम का जब मैगजीन आता था 1982 में वो छप कर आया। उसके बाद में मैं खुद मुंबई में पीसी सरकार के जब मुंबई में प्रोग्राम्स थे तब मिला था जूनियर पीसी सरकार, उनका इंटरव्यू लिया था। यही बात उनसे मुंह से मैंने कंफर्म कर ली थी।
जो एक जुन, एक मामूली जादूगर जैसे चमत्कार करता है। मैंने आज तक सत्य साई बाबा के चमत्कार कम से कम पांच से सात हजार प्रोग्राम्स में कर कर लोगों को बताया, कई बार टीवी पर कर कर बताया, YouTube Channel पर कर कर बताया। उसके चरणों पर माथा टेकने के लिए राष्ट्रपति तुरंत बनने के बाद अगर अब्दुल कलाम जी जाते हैं तो अब्दुल कलाम जी की योग्यता कितनी विश्वसनीय है ये हमने समझ लेनी चाहिए। साइंटिस्ट हो सकते हैं, लेकिन एक तरफ वो साइंटिस्ट थे और दूसरी तरफ पूरे अंधविश्वासी व्यक्ति थे। साइंस की दुनिया में एक कहावत है, ये मुहावरा आप कभी भी भूलिए मत। न्यूटन क्या कहता है इसको कोई महत्व नहीं होता है, न्यूटन जो सिद्ध करता है वही केवल महत्व का होता है। तो अब्दुल कलाम जी क्या कहते हैं इसको कोई महत्व नहीं है। अब न्यूटन के कहने को महत्व नहीं है तो अब्दुल कलाम जी कौन हो गए? अब्दुल कलाम जी ने सिद्ध किया क्या चमत्कार होते हैं? अब्दुल कलाम जी तो बाद में राष्ट्रपति बने। मेरे संगठन का 1982 से ये प्राइज है कि कोई भी चमत्कार सिद्ध कर कर बताए उनको प्राइज दिया जाएगा। पूरे दुनिया के प्राइजेस है, 6 करोड़ तक के प्राइजेस है। आज तक एक भी बार अब्दुल कलाम जी हो चाहे दूसरे कोई व्यक्ति हो, उन्होंने ये चमत्कार होते हैं ये सिद्ध करने का प्रयास किया, कर कर बताया। वो साइंटिस्ट थे ना, उनको मालूम है ना साइंस में कोई भी बात सिद्ध करने के लिए किस ढंग से रिसर्च करना पड़ता है, किस ढंग से रिसर्च पेपर सादिर यानी लोगों के सामने रखना पड़ता है, उसके क्या जवाब देने पड़ते हैं, लैब में किस ढंग से रिसर्च करते हैं, ये सब बातें उनको बहुत अच्छे ढंग से मालूम थी। तो मैं उल्टा आपको सवाल पूछता हूं, अब्दुल कलाम जी कहते हैं कि चमत्कार हो सकते हैं, तो उन्होंने सत्य साई बाबा के भक्त रहे हैं, राष्ट्रपति बनने के बाद भी कई बार उनके चरणों पर माथा टेकने के लिए वे गए हैं, तो फिर इतने बड़े साइंटिस्ट होकर उन्होंने कभी भी चमत्कार क्यों नहीं सिद्ध किए? कितनी बड़ी बात होती है। पूरे दुनिया का साइंस जगत चमत्कार को नहीं मानता है। पूरे दुनिया के सामने ये चमत्कार सिद्ध हो जाते हैं। अब्दुल कलाम जी सिद्ध कर रहे हैं, एक बड़े साइंटिस्ट सिद्ध कर रहे हैं, शायद उनको नोबेल प्राइज से भी बड़ा प्राइज मिल जाता। किया अब्दुल कलाम जी ने ये कि केवल कहा? न्यूटन कहता है उसको कोई कीमत नहीं होती है, न्यूटन जो सिद्ध करता है उसी को कीमत होती है। तो फिर अब्दुल कलाम जी क्या चीज है?